तो चलिए मैं डिनर थाली आप लोगे साथ शेयर करूए हूँ आधा गांटा में 30 नेट में बनने वाली है तो इधर कद्दू का सब्जी बना ली है करेला का भुजिया है दाल है चावल है दही है सलाद है और आम का अचार है और घी है तो मिथला थाली में आपको घी दही अ तो देखिए सबसे पली ये मिक्स दाल है इसको मैं दो लेती हूँ कहां के बजार का दाल ला था दो तीन पाने से महीं दो करके इसको मैं किप्ट कर देती हूँ और इसमें प descansi दाल में मैं अभी कुछ नहीं दाल यूंगे सिर्फ नमख और हल्दी दाल करके कुकर का धरकन में लगा करके इसको मैं मैं गैस पर डाल देती हूँ और चरपाच सिट आने तक मैं इसको पकाऊंगे, तो लो टु मीडियम, मीडियम सनस पर ही मैं पकाऊंगे, तो देखिए ओप यापन में गयाश को उपर दाल को चिप्ट कर देती हूँ, चनि अब तक दाल पंसाइट सिटी मारेगा, तब तक मैं आग ला स्टेप की तरफ चल जे लिए जब करकल हो जांके तो यहां मेरियेस को बएलbल्बॉ तको बसी दो दोंगे ढ़कर 2-2 मिनिट के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूं तो देखें इधर दाल भी चिटी मारा है तो इस तरह से कुछ चिटाड 2 मिनिट के देखें मेरा करेला उल्टा-फुल्टा करके इस तरह से थुरा सा गल गया तो अब मैं इस स्टेज बर नमक डाल देखेंग तो देखिए फिर एक भर ढखने के बाद आप मैं फिर आपको दिखा तो देखिए कितना सुन्दा से करिला पगया नरम पर गया तो करिला का थुरा इस तरह से नहीं तो तीखा कम लगेगा थुरा संदमक पहले ही डाल दीजेगा तो चलिए अब मैं इसमें प्याज और हराम म दढ़ने के बाद में अब रहा है करीको जाल मेरा पग गया अब मैं गयस को दाल का बंद कर देती हूँ करिला का भुजिया में आपको टाइम लग जाएगा तो देखिए फिर अब में उल्टा पलटा कर ले अब मैं इसमें मिच मसला डाली है धनिया है और थोरा से मिर्च तब लोग तब फिर आप उठाश आपने तोड़ करता बहां कि दुखे के दिख़ें यह से ब हम फिर लेते हैं करता हम चाहए कैरा बहां किन में थोड़ते हैं तो एसा किक वहां पानिन से कारेक किस बता ज width आपने रहें आप में दाल भी ट्रांस्पर कर लेते हु, दूसरे बरतन में, तो चली, इदर में दाल ट्रांस्पर कर ली हूँ, देखे भुजूया में अभी फुर्ला टाским लेगा है, उसके बाद, फिर मैं, स्येम कूकर में, स्येम पेन में कूक हूँ, चाबल में उसमें, अठ कर दिएू दूसरे बतन में ट्रांसफर कर लिए तो स्यम पाइन में सब्जी बना लूँगी तो इसमें फिर सरसोतिल एड़ कर देंगे एक ठोट तेजपता आड़ कर देंगे सब्जी में तेजपता का टेस्ट अचाता है और इसमें जीरा एक चमचा और थोरा सा पाच फुरन पाच करती हूं लाल मिर्च कभी का छोला बगर हम डालती हूं तो देखे अधा मिनट भूनने के बाद प्याज हरा मिर्च को यहां अधरक लसुन का पेश्ट डाल देते हैं एक चमची और थोरा साथ है चमचा कदू में लासन भी बहुत अच्छा लगता लासन प्याज करता है त तो देखे अब मैं इसमें मिर्च मसाला को भी आइट कर देती हूं एक्तम सिंपल तरीका से बनाती हूं हल्ली पाउडर है धनिया पाउडर एक चमचा लाल मिर्च तिखा नहीं है और जीर और गोन मिर्च का पाउडर इस सारों को मैं अट कर दो कदू मिठा ही अचा लगता तो इसमें घीडा दियू और जीरा डाल करें घेस बंद कर दी हो और देखे यहां तरका में दाल में लगा तरका में लगा देख का दू का सब्जी भी मेरा करीब करीब नश ज़ी उप चुका है तो चलिए और में दिखा देती हूं मैं क्या-क्या बनाई हूं डिनर में सौ आपको देख लीजे, मेरा खाना करीब करीपक चुका है, थोरा सा कदु को मिला ली हूँ, थोरा सा मेरा थोरा हुआ, मिला हुआ अच्छा लगते हैं, तो दाल, कदु का सबजी, चावल, एक करेला का भुजिया, सलाद, मिर्चा, आम, का अचार, एक समचा घी तो बनता हैं, आपन में खाना को सर्फ कर दी, तो देखे, फ्रेंग्स, मेरा सिंपल सा आज मैं जीनर, आपनों के सामने से की हूँ, इधर मैं चावल बना लुए, इधर मिक्स डाल है, ये पद्दू का सबजी है, और ये दही है, और ये करेला का भुजिया है, और ये मुल्ला है, आम का जारे हरा मीची तो आई आप लोग भी खेंए, मैं घी भी दाल दिए पले ही, तो आई आप लोग खेंए, मेरा वीडियो सुलूचन तक जरूर देखिया, वीडियो अच्छा लगता तो लाइक किजएगा, शेर किजएगा, सब्स्क्राइब किजएगा, अगले वीडियो फ